Hello friends, welcome to the Exam Hacker YouTube channel. दोस्तों आज हम लोग यहाँ पे क्या डिस्कस करने वाले हैं, आज यहाँ पे यूपीएससी द्वारा 2016 में जो geography ऑप्शनल पेपर टू के जो मैप के जो क्वेश्चंस थे उसको आज यहाँ पे सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो यूपीएससी 2016 से ठीक है पाँच मैप क्वेश्चन के बजाय दस मैप क्वेश्चन पूछने लगा था। ठीक है, तो 2016 से यूपीएससी 10 Map-Based question यहाँ पे पूछ रहा है। तो 2016 में पूछे गए जो क्वेश्चन हैं वो हमारी है पीर पंजाल रेंज। ठीक है, पीर पंजाल जो हमारी रेंज है आ, वो आपको देखने को मिलेंगे जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश के बीच में। ठीक है, ये हमारी आ, इसको हम लोकेट करेंगे मैप में बाद में, एक बार हम लोग ओवरव्यू देख लेते हैं यहाँ पे। ठीक है, तो पीर पंजाल रेंज आपको जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश के बीच में देखने मिलेंगे। ये हमारी मिडिल हिमालय या लेसर हिमालय का पार्ट है। River इंद्रावती की बात करें तो River इंद्रावती आपको गोदावरी की हमारी जो लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है और एक उड़ीसा से ओरिजिनेट होती है। ठीक है, तो River इंद्रावती भी हम लोग मैप में देखेंगे। और Nathu La Pass की बात करें तो ये आपको एक तरह से माउंटेन पास है, हिमालयन पास है और ये आपको सिक्किम में देखने को मिलते हैं। Jog Falls आपको देखने मिलेंगे कहाँ पे, कर्नाटका में देखने मिलेंगे Jog Falls. ठीक है, आ, आ, इसको भी हम लोग मैप में देखेंगे और डिटेल में देखेंगे। Pulicat Lake ये आपको आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के बीच, यानी कि ट्राई जंक्शन आप देख सकते हो यहाँ पे, अरुणाचल प्रदेश और तमिलनाडु और वे ऑफ बंगाल के जो ट्राई जंक्शन है वहाँ पे आपको Pulicat Lake देखने को मिलते हैं। सेकेंड लार्जेस्ट हमारी एक तरह से साल्ट वाटर लेक है, सॉल्ट वाटर आप बोल सकते हो, मैरीन सॉल्ट वाटर। ठीक है, ये हमारी सेकेंड लार्जेस्ट है, इसको भी हम लोग डिटेल में देखेंगे। अब Kudankulam, ठीक है, Kudankulam आपको यहाँ पे तमिलनाडु में देखने को मिलेंगे और आ, ये फेमस है हमारी न्यूक्लियर प्लांट, यहाँ पे सबसे लार्जेस्ट इंडिया की न्यूक्लियर प्लांट यहाँ पे इंस्टॉल किए गए थे। इसको भी हम लोग मैप में देखेंगे और डिटेल में देखेंगे। Nalanda हमारी सबसे प्राचीन यूनिवर्सिटी है जो कि बिहार में लोकेटेड है। Kudremukh की बात करें तो ये हमारी कर्नाटका में है और headquarter of North Eastern Railway, North East Railway ये आपको गोरखपुर में देखने को मिलेंगे। गोरखपुर हमारा यूपी में है। ठीक है, आ, इसके अलावा आप देखोगे तो दसवां जो हमारा है क्वेश्चन वो है फरक्का बैराज। ठीक है, फरक्का बैराज आपको गंगा रिवर पे बनी हुई है और हमारा ये वेस्ट बंगाल में है। ठीक है, इसको भी हम लोग मैप में देख लेते हैं। तो एक बार हम लोग मैप में इन सारे क्वेश्चन को देखते हैं और फिर हम लोग डिटेल में उसको, उसकी जो मेन कैरेक्टरिस्टिक है उसको भी हम लोग डिटेल में स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले पीर पंजाल रेंज की बात करें तो ये आप देख सकते हो कि साउथ ईस्ट से, साउथ ईस्ट या ईस्टर्न से आपको नॉर्थ वेस्टर्न की ओर इस तरह से पीर पंजाल रेंज है और ये हमारे मिडिल हिमालय या लेसर हिमालय का पार्ट है। ठीक है, ये आपको जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश दोनों में देखने को मिलते हैं।
फिर Nathu La Pass आपको ये आपको सिक्किम में देखने मिलते हैं और गोरखपुर आपको यूपी में देखने मिलेंगे। ये नॉर्थ ईस्टर्न जो रेलवे के हेडक्वार्टर हमारे गोरखपुर में है। Nalanda आपको बिहार में देखने मिलते हैं और फरक्का बैराज आपको वेस्ट बंगाल में यहाँ पे देखने मिलेंगे, गंगा रिवर पे है। फिर इंद्रावती रिवर ये उड़ीसा में ओरिजिनेट होती है और ये गोदावरी रिवर का लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है, ये यहाँ पे देखने को मिलते हैं। ठीक है, Pulicat Lake आपको आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु और वे ऑफ बंगाल की जो ट्रांजेक्शन है यहाँ पे देखने को मिलते हैं Pulicat Lake. Jog Falls आपको ये कर्नाटका में देखने को मिलते हैं। Kudremukh भी आपको कर्नाटका में उसके नीचे ही बाजू में देखने को मिलेंगे और Kudankulam आपको तमिलनाडु में देखने को मिलेंगे यहाँ पे। ठीक है, तो इस तरह से मैप में आप लोकेट कर सकते हैं। इसकी मेन जो कैरेक्टरिस्टिक है या जो हमारी फीचर्स हैं उसको हम लोग एक एक करके डिस्कस करते हैं। तो Pir Panjal Range की बात करें तो लेसर हिमालय का पार्ट है और ये लाई करता है east south east to west north east Jammu Kashmir और हिमाचल प्रदेश दोनों में। इसमें जो महत्वपूर्ण जो हमारी पासेस हैं वो हमारी रोहतांग ला, रोहतांग ला से हमारी क्या निकलती है, ब्यास रिवर हमारी ओरिजिनल होती है रोहतांग ला, ये हिमाचल प्रदेश में है। बनिहाल पास, पीर पंचाल पास, ये हमारी इंपॉर्टेंट पास है Pir Panjal Range का। एवरेज एलिवेशन की बात करें तो हमारे 1400 मीटर से 4100 मीटर्स एबव सी लेवल है हमारी Pir Panjal Range की एल्टीट्यूड की बात करें। ठीक है, अब हमारी River Indravati की बात करें तो river Indravati left bank tributary है किसकी, गोदावरी रिवर की। और कहाँ पे ओरिजिनेट होती है, उड़ीसा में, उड़ीसा में ओरिजिनेट होती है। और ये हमारी उड़ीसा में आप देखोगे तो डंडा करन्या घाट जो है वो हमारी कालाहांडी डिस्ट्रिक्ट है उड़ीसा का, वहाँ से है। इसमें एक फेमस फॉल भी है, चित्रकूट फॉल इसको बोलते हैं, इंद्रावती रिवर पे है। Nathu La Pass हमारी हिमालयन पास है और सिक्किम में लोकेटेड है। ये हमारी टूरिस्ट साइट के लिए जनरली जाना जाता है क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा हमारी ट्रेडिंग तो नहीं होती है जब जब से हमारे 1962 वार हुए हैं, लेकिन यहाँ पे टूरिस्ट ज़्यादा लोग यहाँ पे अट्रैक्ट होते हैं। Jog Falls की बात करें तो हमारी श्राव श्रावती रिवर पे है कर्नाटका में और बहुत ही ज़्यादा लोग यहाँ पे अट्रैक्ट होते हैं खासकर मानसून के सीज़न में इस फॉल को देखने के लिए। और ये सेकेंड हाईएस्ट वाटरफॉल भी है इंडिया की। आ, सबसे लार्जेस्ट जो हमारी वाटरफॉल हाईएस्ट वो हमारी है नोहका नोहका ली कई फॉल जो कि मेघालय में है। ठीक है, इसके बाद हमारी सेकंड जो जो हमारी फॉल है। फिर Pulicat Lake की बात करें तो हमारी <clears throat> brackish water की दूसरी बड़ी हमारी हमारी लेक है Pulicat Lake. और ये चिल्का लेक की बात की हमारी है, यानी चिल्का लेक सबसे लार्जेस्ट हमारी ब्रैकिश वाटर लेक है। <clears throat> इसके बाद Pulicat Lake है और हमारे ट्राइजैक्शन पे लोकेटेड है आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और बे ऑफ बंगाल में। ये बहुत ही ज़्यादा रिच एक्वेटिक फिशेस और यहाँ पे बर्ड्स यहाँ पे आते हैं। ठीक है, माइग्रेटरी जो बर्ड्स हैं वो भी हमारे Pulicat Lake में आते हैं।
और Pulicat Lake की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है इकोनॉमिक के लिए भी और environment के लिए भी, ठीक है, दोनों के लिए हमारी इंपॉर्टेंस है। इसके अलावा बहुत ज़्यादा टूरिस्ट की अट्रैक्शन भी होती है पुलिकट, Pulicat Lake में, ठीक है। आ, इसके अलावा बात करेंगे Kudremukh, सॉरी, इसके अलावा बात करेंगे हमारी Kudankulam की। Kudankulam की बात करें तो हमारी न्यूक्लियर पावर प्लांट के लिए फेमस है, हमारी ये तमिलनाडु में लोकेटेड है। और यहाँ पे टोटल इंस्टॉल्ड जो कैपेसिटी है 6000 मेगावाट की इंस्टॉल कैपेसिटी है, लेकिन अभी दो ही हज़ार मेगावाट वहाँ पे ऑपरेशनल है। चार हज़ार वाट, चार हज़ार जो मेगावाट है वो हमारी कुछ या I think 2025 तक हमारी ऑपरेशनल हो जाएंगे, तो इसके लिए फेमस है। इसके अलावा यहाँ पे बहुत हंड्रेड्स ऑफ वाइंड मिल भी हमारी यहाँ पे, यानी कि विंड जो मिल है वो भी हमारे यहाँ पे लोकेटेड है न्यूक्लियर प्लांट के अलावा Kudankulam, ठीक है। Nalanda की बात करें तो सबसे प्राचीन यूनिवर्सिटी यहाँ पे लोकेटेड थी और Nalanda डिस्ट्रिक्ट भी है। ये बिहार शरीफ नाम से भी जाना जाना जाता है बिहार में। और जनरली ये आ, जो आ, आप बोल सकते हो बुद्धिस्ट बुद्धिस्ट की साइड भी है, बहुत ज़्यादा बुद्धिस्ट लोग यानी कि एब्रॉड से यहाँ आके विजिट करते हैं। और फिफ्थ सेंचुरी बीसी में ये बहुत ही आ, आ, फेमस यूनिवर्सिटी हुआ करती थी Nalanda यूनिवर्सिटी, ठीक है। तो इसके अलावा Kudremukh की बात करें, Kudremukh हमारे कर्नाटका में देखने मिलेंगे, ये हमारे चिक्का मंगलुरु डिस्ट्रिक्ट में देखने मिलेंगे। ये वाइल्ड ब्यूटी के लिए फेमस है और यहाँ पे ट्रैकिंग के लिए लोग यहाँ पे आते हैं, यानी कि हिल स्टेशन टाइप का है, ठीक है। और यहाँ पे ह्यूज आयरन ओर के भी डिपॉजिट यहाँ पे देखने मिलेंगे Kudremukh में। इसके अलावा headquarters of north eastern railway की बात करें तो गोरखपुर में है और गोरखपुर हमारे राप्ती रिवर पे लोकेटेड है और ये पूर्वांचल रीजन में आता है यूपी का, ठीक है। और ये भी फेमस है गोरखपुर में रिलीजियस सेंटर के लिए फेमस है, क्योंकि यहाँ पे हिंदूज, बुद्धिस्ट, जैन, सिख इन सब फैथ की बहुत ज़्यादा रिलीजियस सेंटर देखने को मिलते हैं गोरखपुर में, ठीक है। इसके अलावा फरक्का बैराज की बात करें तो हमारी ये आ, किसके पे है, ये गंगा रिवर पे है और ये मुर्शिदाबाद में वेस्ट बंगाल में देखने को मिलते हैं। और फरक्का बैराज को कंस्ट्रक्शन स्टार्ट किया गया था 1961 में और 1975 में ये हमारे कंप्लीट हो गया था। और इसके चलते जो हमारी फरक्का बैराज क्या करती है, गंगा रिवर की जो पानी है उसको डाइवर्ट करती है हुगली रिवर में। और हुगली रिवर में डाइवर्ट करने से क्या होता है कि जो हुगली रिवर पे जो हमारी कोलकाता हार्बर जो लोकेटेड है उसके जो सेडिमेंट्स आते हैं, सेडिमेंट्स को हमारी ये हमारी डी सेडिमेंट करता है यानी डी सिल्टेंसर करता है, ठीक है। जो भी हमारी ओशियन से जो सेडिमेंट्स जमा होते हैं, हुगली रिवर पर बहुत ज़्यादा पानी आती है तो वो हमारी क्या करती है, उस सेडिमेंट्स को हटा देती है। तो नेचुरल हमारी एक तरह से क्लीननेस का काम करता है, क्लीनिंग का काम करता है सेडिमेंट का फरक्का बैराज। तो ये आपको फरक्का बैराज के बारे में है। तो ये हमारे दोस्तों 2016 में जो हमारे 10 हमारी मैप बेस्ड जो क्वेश्चन थे यूपीएससी द्वारा जो पूछे गए थे उसको आज हमने यहाँ पे डिस्कस किए। तो आज के लिए बस इतना ही। तो आई होप यहाँ पे जो हम लोग डिस्कस किए हैं आपको पसंद आए होंगे। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग। मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। प्लीज़ आप कमेंट करके ज़रूर बताना कि वीडियो कैसी लगी। Thank you.